Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग social pharmacy का चैप्टर नंबर वन का लेक्चर नंबर फोर, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं public and private health system in India, है ना। Public Private के हेल्थ सिस्टम कैसा है और national health mission, है ना। बहुत छोटा चैप्टर है, सिंपल सिंपल बातें होने वाली है। फटाफट आप देखते हैं इसमें क्या क्या चीजें हैं। तो अगर हम बात करें public and private health system in India की, तो हेल्थ केयर सिस्टम जो देखिए अगर बात करें तो ओवरऑल बात किसकी हो रही है, हेल्थ केयर सिस्टम। जो हेल्थ केयर सिस्टम क्या है, लोगों की हेल्थ को देखने वाला जो सिस्टम है, एक public होगा एक Private होगा, दो ही टाइप के हैं, ठीक है ना, सरकारी और private. Health care system is intended, उसका मकसद है to deliver the health care service, कि वो हेल्थ केयर सर्विस को डिलीवर करे, लोगों की हेल्थ का ख्याल रखे। Health system is the organisation, ये एक संस्था होती है लोगों की, इंस्टीट्यूशन हो सकता है, and resource that deliver. Overall बात करें तो हेल्थ सिस्टम होता क्या है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पीपल, लोगों का एक ऑर्गेनाइजेशन होता है, एक संस्था होती है, रिसोर्सेज, मशीनें वगैरह सब कुछ चीजें उसके अंदर होंगी, that deliver health care service to meet the health need of target population, जो डिलीवर करेगा हेल्थ केयर सर्विस, जिससे कि जो टारगेट पॉपुलेशन है जिसको सर्विस चाहिए वो उस सर्विस को मिल सके। मीट मतलब उसकी उससे मुलाकात हो सके, ठीक है ना। तो in India it is delivered by, India में जो हेल्थ केयर सर्विस है वो किस तरह से डिलीवर की जाती है, public सरकारी, Private जो गैर सरकारी हो गए, indigenous system of medicine, indigenous जैसे अपना आयुष वगैरह आ जाता है, ठीक है, वॉलंटरी हेल्थ एजेंसीज और national health programme, NHP, national health programme जो सरकारी तौर पे चलाए जाते हैं, और ये क्या है वॉलंटरी, ये संस्थाएं होती हैं एनजीओ टाइप की, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट में क्या करती है, लोगों की सेवा करती है। ओके, आगे आते हैं, इसके अंदर क्या क्या चीजें मौजूद हैं। प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हैं, हॉस्पिटल आ जाएंगे, हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम, जो हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है वो भी इसी के अंदर आता है, जो आपको आप इंश्योरेंस ले लेते हैं और आपका फिर लाखों का जो खर्चा होता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट में हो जाता है, उसका हर्जाना कौन भरती है, company. Private hospitals and dispensaries, private hospital dispensary clinics हैं, है ना, डॉक्टर से क्लिनिक्स देखते होगे तुम लोग जो जगह जगह पे लगे हुए हैं। तो कैसा है चैप्टर ये, सिंपल है, बेसिक बातें होने वाली जो हमको पता है। ऑब्जेक्टिव, मकसद क्या है, to achieve an acceptable standards of good health among general people. जो इस क्या कहते हैं हेल्थ केयर सिस्टम है public या Private, उसका मेन मकसद क्या है, जिससे क्या मकसद है, गुड हेल्थ, अच्छी हेल्थ ला सके अमंग जनरल पीपल, एक acceptable standard of good health को मेंटेन कर सके। To access equitable access to health care service, हर कोई इंसान इक्वली एसेस कर सके, जा सके, यूज कर सके, जो कि क्या है हेल्थ केयर सर्विस के द्वारा प्रोवाइड करवाई जा रही है। Manufacturing, distribution and sale of drug by qualified personnel, यहां पर क्या होने वाला है, जो मैन्युफैक्चरिंग होगी, डिस्ट्रीब्यूशन होगा, सेल ऑफ ड्रग होगा, वो क्वालिफाइड पर्सन के द्वारा होगा। ऐरा गैरा नत्थु खैरा इसको बेच या सेल नहीं कर सकता है, ठीक है। Private health care system की बात करें Offer a high standard of care, obviously बात है प्राइवेट में हाई स्टैंडर्ड ऑफ केयर होती है। Well equipped with modern technology, हमें पता है जो प्राइवेट होते हैं उसमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी रहती है, and high highly qualified and well trained physician होते हैं उसके अंदर। तो अगर सरकारी में नहीं होते वहां पे भी होते हैं, लेकिन थोड़ा सा कहने का कंपेरिजन आता है, सबको पता है ये बात। Examples include like Apollo hospital, Fortis hospital, Manipal hospital, ये बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं, इंडिया के जाने माने हॉस्पिटल हैं, ठीक है। पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम की बात करें, कंप्राइजेस इसके अंदर होता है set of state owned health care facility, है ना। स्टेट मतलब जो राज्य के द्वारा प्रोवाइड करवाई जा रही है हेल्थ केयर फैसिलिटी वो होती है। Funded and controlled by government, ये गवर्नमेंट के द्वारा फंड की जाती है, कंट्रोल की जाती है ऑफ इंडिया, सेंट्रल या स्टेट डिपेंड करेगा, ठीक है। Treatment in these hospital are either fully और पार्शली रिड्यूस्ड, जो ट्रीटमेंट होता है वो फुल्ली और पार्शली, मतलब पैसा कई बार लगता भी है और बिल्कुल भी नहीं लगता, दोनों चीजें होती हैं। एग्जाम्पल है All India Institute of Medical Science AIIMS in different location, जो हमारे ऑल ओवर इंडिया में फैले हुए हैं, न्यू दिल्ली, भोपाल, जोधपुर, रायपुर, है ना, कई जगह एम्स हमारे अब खुल चुके हैं। प्राइमरी हेल्थ केयर, है ना, तालुक हॉस्पिटल, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, इस टाइप से कई सारे जो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स हैं वो खुले हुए हैं। तो primary health care centre is nothing but the वो जगह है, क्लिनिक कह लो, मोहल्ला क्लिनिक कह लो, हॉस्पिटल कह लो, जो लोगों को क्या करवा रही है, सर्विस प्रोवाइड करवा रही है। ये तो होगी नॉर्मल, इसमें इसमें कुछ ज्यादा था नहीं, ये तो मन से बना के भी तुम लोग लिख सकते हो, ठीक है। आप इसमें कंपैरिजन कर सकते हो, कौन अच्छा कौन बुरा, क्या दिक्कत है, वो सब मन से बातें बना के लिख सकते हो। आगे आते हैं national health mission, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इसमें वही सारी बातें आने वाली हैं जो हमने पिछले लास्ट लेक्चर में पढ़ी थी, नेशनल हेल्थ पॉलिसी जो थी अपनी, ठीक है। तो national health mission, मिशन क्या है नेशनल हेल्थ का? तो national health mission जिसको हम NHM बोलते हैं, इनकम्पासेस टू सब मिशन, इसके अंदर दो सब मिशन है। कौन कौन से दो मिशन है? National rural health mission N N R H M, गरीब जनता, रूरल हो गया गांव देहात का, ठीक है ना, उसकी हेल्थ का उद्देश्य लेके चल रहा है ये। National urban health mission, urban शहरी लोगों की हेल्थ का भी ध्यान रखा जा रहा है, ऐसा नहीं कि शहरी लोगों को छोड़ दिया है, ठीक है। अब देखो the main programmatic component include, जिसके अंदर मेन प्रोग्राम है उसके अंदर क्या क्या है, include health system strengthening in rural and urban areas. Health system को हमें स्ट्रांग बनाना है रूरल गांव देहात में और शहर में, ठीक है। कैसे बनाओगे? कुछ चीजों पर ध्यान रखा जा रहा है, ज्यादा फोकस किया जा रहा है। Reproductive, maternal, neonatal, child and adolescent health, ठीक है ना, reproductive, maternal, neonatal, child care, health plus A and communicable, ये आ गया चाइल्ड केयर और एडोलसेंट आ गया, and communicable and non communicable disease. Communicable कौन सी होती है? जो डिजीज छूने से फैल जाती है, है ना, छींक दिया, खांस दिया और दूसरे को भी हो गया। नॉन कम्युनिकेबल कैंसर वगैरह है, छुओ तो नहीं होता है, ठीक है ना। तो मेन मुद्दा क्या था इसका, R M N C H plus A, इसका फुल फॉर्म पता होना चाहिए, बिल्कुल याद रखना, वन मार्क्स क्वेश्चन में आएगा ये। कम्युनिकेबल नॉन कम्युनिकेबल तो पता ही होगा, जो डिजीज फैलती है कम्युनिकेबल है ना, जो नहीं फैलती है वो नॉन कम्युनिकेबल, ठीक है। तो national health mission, इसके अंदर दो और मिशन है, उनको वो दोनों मिशन मिल करके क्या बनता है, national health mission बनता है। मेन मुद्दा क्या है, ये रहा मेन मुद्दा, R M N C H plus A, क्लियर होगी बातें? आगे आते हैं, नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, इसकी बातें कर लें तो क्या कह रहा है, ये लॉन्च हुआ था 2005 में। भाई गरीब जनता को थोड़ा सा ज्यादा जरूरत थी तो उनका देखरेख पहले, मतलब उनके बारे में पहले सोचा गया, तो ये मिशन पहले लॉन्च हुआ, ठीक है। Aim of providing better rural health services, ठीक है, हम देहा गांव देहात में जो हेल्थ सर्विसेज थे उनको अच्छा करना चाहते थे। एम क्या था इसका, टू प्रोवाइड एसेसिबल, लोग आसानी से जा सकें, अफोर्डेबल जो उनके बजट में हो, अकाउंटेबल जो जिम्मेदारा हो, जिम्मेदारी से काम करें, effective and reliable primary health care. जो प्राइमरी हेल्थ केयर होती है वो कैसी होनी चाहिए, एसेसिबल, आसानी से लोग जा सके, अफोर्डेबल होनी चाहिए, अकाउंटेबल होनी चाहिए, है ना, वहां पे जो लोग हैं वो जिम्मेदारी लें, इफेक्टिव होनी चाहिए, रिलायबल, भरोसे के लायक होनी चाहिए, ठीक है। In the rural through the creation of accredited social health activist, जिसे हम क्या बोलते हैं, आशा। गांव में क्या होती हैं, आशाएं, सुना है ना आशा, तो ये उसका फुल फॉर्म है, नहीं पता होगा अभी तक, ठीक है, तो अब मत समझना कि आशा, आशा मतलब ये कौन लोग हैं, मान्यता प्राप्त, एक्रेडिएटेड मतलब मान्यता प्राप्त सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट, ठीक है। तो पहला उद्देश्य इनका ये हो गया, to improve access of rural people specially poor women and children. हम चाहते हैं कि जो गरीब गांव देहात के लोग हैं उन तक पहुंचे, ठीक है, उनसे मतलब हेल्थ केयर सिस्टम पहुंचे, खास करके गरीब औरत और बच्चों तक, ठीक है। गोल क्या थे इसने, इसने अपने कुछ गोल लेके चल रही है। Reduction in infant mortality rate thirty upon one thousand ये हो जाए, रिड्यूस कर जाए, एंड मैटरनल मॉर्टेलिटी, मॉर्टेलिटी रेट सौ हो जाए एक लाख पर। तो ये भी चाहते थे कि आईएमआर और एमएमआर क्या कर जाए, रिड्यूस कर जाए। मलेरिया, काला आजार मॉर्टेलिटी रेट भी रिड्यूस कर जाना चाहिए। Universal access to public health service, सबके लिए पब्लिक हेल्थ सर्विस सबके लिए एसेसिबल हो, इजीली वहां जा सके, अपना इलाज करा सके। Prevention and control of communicable and non communicable disease, जो communicable and non communicable disease हैं वो प्रिवेंट, रोका जा सके और कंट्रोल किया, फैल गई है तो उसको कंट्रोल किया जा सके। Access to comprehensive primary health care, comprehensive मतलब होता है पूरा फुल फ्लेज, है ना, इजीली उसको क्या कर सके, एक्सेस कर सके कॉम्प्रिहेंसिव प्राइमरी हेल्थ केयर को। मेन स्ट्रीम आयुष, है ना, आयुष को भी मेन स्ट्रीम में लाना है हमें। आयुष पता ना, लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, क्या था, आयुर्वेद, यूनानी, आयुर्वेद, योगा, यूनानी, सिद्धा और homeopathy. Promotion of healthy lifestyle, हम चाहते हैं लोग हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाएं, गलत आदतें छोड़ें, जो लाइफस्टाइल को प्रॉफिट देगी, मतलब जिस आदतों से उनका भला होने वाला वो आदतें वो लोग अपनाएं। प्लान ऑफ एक्शन की बात करें, एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविटी, आशा लोगों को क्या किया गया, रखा गया इसमें। स्ट्रेंथनिंग सब सेंटर, जो सब सेंटर थे, एक तो मेन सेंटर हो गया, डिस्ट्रिक्ट वाला हो गया, फिर सब सेंटर डाले गए, उसको मजबूत करना है कि हर बार के लिए सेंटर ना भागना पड़े, सब सेंटर इतने स्ट्रांग हो जाए कि वहां काफी हद तक इलाज हो सके, ठीक है। Strengthening primary health centre PHC को मजबूत करना था। सैनिटेशन एंड हाइजीन, है ना, साफ सफाई और हाइजीन, हाइजीन होता है अपनी खुद की साफ सफाई, सैनिटेशन में अपने आसपास की साफ सफाई इंक्लूड हो जाती है। स्ट्रेंथनिंग डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम, जो डिजीज को कंट्रोल करने वाले प्रोग्राम था उनको मजबूत करना इसका उद्देश्य था।
Public and private partnership for improving public health, public private partnership की हेल्प से public की हेल्थ को इंप्रूव करना, ठीक है ना, उसके प्लान ऑफ एक्शन में मौजूद था। ये तो हो गया रूरल का। अर्बन की बात कर रहे हैं, शहरी की, नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन, ठीक है, approved by cabinet on first May 2013। थोड़ा लेट आया, शहरी लोगों के बारे में थोड़ा लेट सोचा गया। किसके ऊपर फोकस किया था? Urban poor population living in slum, जो स्लम में रह रही है। देखो कहां पहुंचे जाके स्लम में, स्लम में रहने वालों के लिए भी सरकार सोचती है, पूरे कायदे से वो काम इफेक्टिव तरीके से हो नहीं पाता, वरना पॉलिसीज बहुत अच्छी अच्छी हैं। वुलनरेबल पॉपुलेशन, वुलनरेबल मतलब होता है जिसको नुकसान पहुंचाया जा सके इन टर्म्स ऑफ डिजीज, जिनको आसानी से डिजीज वगैरह लग सकती है, सच एज होमलेस, जिनका घर ही नहीं है, स्ट्रीट चिल्ड्रन, जो गली में ना भीख मांगते हुए या ऐसे भटकते हुए बच्चे दिख जाते हैं जिनके मतलब घूम रहे हैं, घर बार नहीं है, रिक्शा पुलर जो रिक्शा खींच रहे हैं, अदर टेम्परेरी माइग्रेंट जो इधर उधर से आए हुए लोग हैं, सड़कों पर सो रहे हैं, ठीक है ना, उन लोगों के बारे में उनके ऊपर फोकस करना था। Sanitation, clean drinking water and vector control, vector मतलब जो बीमारी को फैलाते हैं उनका कंट्रोल करना, उसके ऊपर फोकस था। गोल की बात करें तो improve health status of the urban population, urban population की हेल्थ स्टेटस को इंप्रूव करना इसका गोल था। कैसे करेगा? By equitable access to quality health care, हर किसी को इक्वली क्वालिटी हेल्थ केयर को एक्सेस कर सके, वहां जा सके, अपना इलाज करा सके, थ्रू आउटरीच सर्विसेज, ठीक है ना, जो आउटरीच सर्विसेज होती हैं, क्या होती हैं ये आउटरीच सर्विसेज का मतलब क्या है कि मतलब जैसे कि आजकल तुम लोग देखा होगा जो अपनी आ, फोन करो एम्बुलेंस गांव में पहुंच जाती है, है ना, सर्विस जो वहां पे नहीं है उस सर्विस को वहां पर पहुंचाना है, एकदम बीहड़ तक पहुंचा देना है, और वहां पे नहीं है तो वहां से उसको लेकर के आना। तो ये जो आउटरीच सर्विसेज है उस जगह तक सर्विस को पहुंचाना जहां पहुंचना संभव नहीं है। Involvement of community and urban local bodies, obviously बात है कहीं ना कहीं लोकल कम्युनिटी को और अर्बन लोकल बॉडीज जो शहरी संस्थाएं हैं उनको इन्वॉल्व होना पड़ेगा ताकि पूरी कम्युनिटी की जो हेल्थ है वो अच्छी हो सके। बात समझ में आ रही है? तो national health mission, national health policy कहीं ना कहीं ये घुमा फिराकर सेम चीजें हैं, थोड़ा बहुत इनमें डिफरेंस आता है, ठीक है। तो उन डिफरेंस में डेट वगैरह चीजें आती है वो तुम्हें ध्यान से याद रखनी है। तो ये तो होगी national health mission. और नेशनल स्टडी मिशन क्या है? तुमको स्टडी करनी है और उसके लिए हमने क्या बना रखा है, एक मिशन तैयार किया हुआ है, माइंड Nurture app. अगर माइंड Nurture ऐप से स्टडी करोगे तो क्या होने वाला है, सब कुछ परफेक्ट होने वाला है, ठीक है। तो क्या मिलने वाला है माइंड Nurture ऐप से और क्या उसका मिशन है, देखें, आओ देखते हैं माइंड Nurture ऐप से अगर उससे पढ़ाई करते हो तो क्या बेनिफिट होने वाले हैं। तो आओ जानते हैं अपने माइंड Nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है माइंड Nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है।
अब देखो यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें MCQ fill in the blanks आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only forty percent marks चाहिए, सबको पता है, सौ में से सबको कितना चाहिए, चालीस नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर वन किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर टू खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number one plus chapter number two का, फिर चैप्टर थ्री मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा one plus two plus three, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा one plus two plus three, मान लो तेरह चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन नाइन्टी फाइव परसेंट उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है ट्वेंटी थर्टी परसेंट तैयारी करके भी, तो चालीस परसेंट यानी कि चालीस नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी।
ठीक है ना, जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी। यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है। महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है? बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.